लोकसभा की जंग में यूपी में बड़ी कामयाबी के बाद यूपी के दो लड़के यानी rahul gandhi और akhilesh yadav ने अब bjp के खिलाफ चक्रव्यूह रचने की शुरुआत कर दी है। निशाना दो हज़ार सत्ताईस के विधानसभा चुनाव पर है, लेकिन उससे पहले सूबे की दस विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं। congress इनमें से कुछ सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है, जिसके लिए congress सपा के साथ मिलकर बिसात बिछानी शुरू कर दी है। congress नेताओं का दावा है कि दो हज़ार सत्ताईस में एस पी congress का गठबंधन योगी सरकार को सत्ता से बाहर कर देगा। यूपी की अस्सी में से तैंतालीस सीटें जीतने के बाद इंडिया गठबंधन की बाँछें खिली हैं, हौसले बुलंद हैं। अब तो ये भी तय हो चुका है कि rahul gandhi की राजनीति का सेंटर रायबरेली होगा, इसलिए जोश हाई है। बता दें कि उत्तर प्रदेश में यूपी की दस विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की तैयारियां तेज हो गई हैं। यूपी की जिन सीटों पर उपचुनाव होना है वे सीटें हैं फूलपुर, मझवा, मीरापुर, मिल्कीपुर, करहल, कुंदरकी, गाजियाबाद, कटेहरी, खैर, उच्चाहार। हाल ही में लोकसभा चुनाव में जिस तरह के नतीजे सामने आए हैं उसके बाद प्रदेश की कई सीटों पर समीकरण बदले हुए नजर आ रहे हैं। samajwadi party और congress का गठबंधन पहले से मुकाबले की कई सीटों पर मजबूत हुआ है, वहीं दो हज़ार बाईस से कई सीटों पर bjp कमजोर हुई है। यहाँ ये समझना जरूरी है कि दो हज़ार चौबीस में एन डी ए से ज्यादा सीटें जीतने के अलावा इंडिया के हिस्से में वो कौन सी कामयाबी आई जो उसे उपचुनाव के साथ दो हज़ार सत्ताईस की लड़ाई के लिए बूस्टर डोज दी गई। दरअसल congress और samajwadi party को मिलाकर यूपी में गठबंधन को तैंतालीस दशमलव पाँच दो फीसदी वोट मिले हैं, तो वहीं एन डी ए को तैंतालीस दशमलव छह नौ फीसदी वोट मिले, यानी पलड़ा लगभग बराबर है। वहीं अगर विधानसभा सीटों के लिहाज से लोकसभा सीटों के प्रदर्शन पर नजर डालें तो राज्य की चार सौ तीन विधानसभा सीटों में से एन डी ए को जहां एक सौ चौहत्तर विधानसभा सीट पर बढ़त मिली, वहीं विपक्षी गठबंधन दो सौ चौबीस सीटों पर आगे रहा है। यही वजह है कि राहुल के यूपी के सियासी जमीन पर टिके रहने के फैसले के बाद यूपी में congress का मनोबल ऊंचा हो गया और सीधे दो हज़ार सत्ताईस जीतने की बातें हो रही है। अखिलेश के साथ मिलकर राहुल लोकसभा वाले ही मुद्दे को आगे ले जाने की तैयारी में है, यानी अखिलेश का पी डी ए और अग्निवीर योजना, जातीय जनगणना, रोजगार और महंगाई को लेकर ही उपचुनाव उतरने की तैयारी में है। एक ओर जहां यूपी में bjp की हार की समीक्षा हो रही है, वोट कम होने के पैटर्न देखे जा रहे हैं, वहीं दूसरी ओर इंडिया गठबंधन को भरोसा है कि जिस तरह पीएम मोदी के चेहरे के बावजूद राहुल और अखिलेश की केमिस्ट्री ने यूपी के चुनावी अंकगणित में एन डी ए के फॉर्मूले को फेल कर दिया है, उस लिहाज से दस सीटों पर उपचुनाव और दो हज़ार सत्ताईस की जंग ज्यादा आसान होगी। आपको क्या लगता है, लोकसभा के चुनाव में कामयाबी के बाद यूपी में दस सीटों पर उपचुनाव की जंग में अखिलेश के साथ rahul gandhi फिर bjp को तगड़ा झटका दे पाएंगे या नहीं, ये हमें जरूर बताएं। और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए एबीपी लाइव।